Hello friends, welcome on information collection channel. मैं राकेश कुमार। आज के वीडियो में दोस्तों मैं बात करने वाला हूँ डीटीएच सेटअप बॉक्स की पोर्टेबिलिटी के बारे में। दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि डीटीएच सेटअप बॉक्स पोर्टेबिलिटी की फाइनल टेस्टिंग हो गई है और इससे रिलेटेड बहुत ही अपडेट है जो आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं, डिटेल में बताता हूँ। जैसा कि दोस्तों बता दूँ, ट्राई इस पे काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है डीटीएच सेटअप बॉक्स पोर्टेबिलिटी के लिए, क्योंकि ट्राई ने सभी डीटीएच वालों को एक मैंडेटरी कर रखा है कि पोर्टेबिलिटी करने के लिए टेक्नोलॉजी में जो भी चेंजेस करने हैं वो अपने कंसल्टेशन पेपर में दें। जैसा कि दोस्तों बता दूं, 9 दिसंबर से लेकर 23 दिसंबर तक कंसल्टेशन पेपर भी सबमिट होने वाला है, जिसमें ये सारे इंपॉर्टेंस पॉइंट डिस्कस किए जाएंगे कि क्या-क्या चेंजेज है जिसकी वजह से पोर्टेबिलिटी पॉसिबिलिटीज हो सकते हैं। और जैसे कि बता दूं दोस्तों, सेटअप बॉक्स पोर्टेबिलिटी के लिए एक नया रूल लेकर आया है, जिसमें ट्राई ने कहा है कि एक स्मार्ट कार्ड चिप लगेगा एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क में बॉक्स को ट्रांसफ़र करने के लिए। सिर्फ स्मार्ट कार्ड चिप के जरिए एक डीटीएच से दूसरे डीटीएच में सेटअप बॉक्स ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाएगा, ऐसा ट्राई का कहना है। तो दोस्तों बता दूं कि जिस तरीके से अनुमान लगाए जा रहे हैं, आने वाले साल यानी कि 2020 तक सेटअप बॉक्स पोर्टेबिलिटी पूरी तरीके से लागू हो सकता है। जैसे कि बताया जा रहा है ट्राई की तरफ से कि सेटअप बॉक्स पोर्टेबिलिटी को फाइनलाइज करते करते मार्च 2020 तक लगेगा और उसमें नए बॉक्सेस के जितने भी बॉक्सेस के वेंडर्स हैं, जो बॉक्सेस कंपनी बनाती है, उनको भी ये निर्देश दिए गए हैं कि अब जो भी बॉक्स बनेगा उसमें स्मार्ट कार्ड चिप लगने का ऑप्शन हो, जिसके जरिए एक सर्विस प्रोवाइडर से दूसरे सर्विस प्रोवाइडर में जब वो स्विच हो तो वहाँ पे सिर्फ स्मार्ट कार्ड चेंज होते ही सर्विसेज मिलना स्टार्ट हो जाए। तो इस पे डीटीएच के साथ साथ वेंडरों ने भी काम करना स्टार्ट कर दिया है। तो उम्मीद है दोस्तों इन्फॉर्मेशन।